पिछले दिनों में एक सर्कुलर हमारे यहाँ पावर डिपार्टमेंट की ओर से निकल गया था, उत्तर हरियाणा, दक्षिण हरियाणा की ओर से, और उसमें कोई अब सही विषय तो यह है कि पावर डिपार्टमेंट एक इंडिपेंडेंट डिपार्टमेंट है, इनकी कंपनीज भी अपने आप डील करती हैं और फिर एच भी उसमें कुछ ना कुछ डायरेक्शन देते रहते हैं। किसानों के ऊपर एक बहुत बड़े जुर्माने का एक सर्कुलर इन्होंने निकाल दिया कि किसी किसान का अगर कोई फॉल्ट मिलेगा, मानो कोई इलीगल कनेक्शन की बात है, कुछ और है, तो उनका जो जुर्माना वैसे तो पहले से तय है 2000 से लेकर और बीस हज़ार तक ऐसा जुर्माने उसमें लगते हैं, अलग अलग प्रकार के उसमें फॉल्ट रहते हैं। लेकिन इन्होंने उस 2000 से 20,000 के जुर्माने हैं वो 6 लाख तक भी उसकी लिमिट बना दी। अब वो 6 लाख कोई सुन करके वैसी हालत ख़राब हो जाएगी। तो हमें भी जब पता लगा इस सर्कुलर का तो मैंने तुरंत नाराज़ भी हुआ मैं, और मैंने कहा इसको हम बिल्कुल लागू नहीं होने देंगे। एच ई आर सी का अपना एक प्रकार हो सकता है काम करने का, लेकिन एच ई आर सी के ऑर्डर को भी सरकार मानने के लिए बाध्य नहीं है, और विशेष तौर पर किसानों के लिए, क्योंकि किसानों की पावर की सब्सिडी ये सारी सरकार देती है। एक प्रकार से देखा जाए तो अगर वो कोई कनेक्शन मान लो इलीगल लग भी गया, मीटर नहीं भी लगा, तो उसका पैसा तो सरकार दे चुकी है। उसमें से अगर कोई लॉस होता है तो इतना ही होता है कि कोई एक दस पैसे का पर यूनिट का जो बिल आना होता है वही नहीं आता है। तो दस पैसे सर, यानी पावर यूटिलिटीज़ के लिए या ये एच ई आर सी का इतना बड़ा कंसर्न नहीं होना चाहिए। ये कंसर्न तो तब होगा कि जब पावर डिपार्टमेंट को पैसा उसका ना मिलता हो। वो तो जितनी एपी को सप्लाई होती है उस सप्लाई के हिसाब से ही पूरा पैसा अभी भी लगभग छः हज़ार करोड़ रुपए से ऊपर जो एपी फीडर्स को सप्लाई होता है वो पैसा सरकार की ओर से यूटिलिटीज़ को दिया जाता है। अगर उसमें कहीं कोई कनेक्शन किसी ने लगा भी लिया तो बहुत बड़ी मात्रा उसमें कोई पैसे का लॉस यूटिलिटीज़ को नहीं होता। सरकार ज़रूर इस बात की चिंता करेगी कि हाँ ये सिस्टम नहीं होना चाहिए। मैं किसानों से अपील करता हूँ कि आ, भले पैसा कम भी देना है तो भी दे देना चाहिए, उसमें चोरी करने का कोई अर्थ नहीं है। अलग से उसके कनेक्शन, कुंडी कनेक्शन लगाने की आवश्यकता नहीं है।